स्लाम होलेकूम। कैसे हैं आप सब। मैं भी ठीक टाइक। आपूम दर्ला का लाकलाक शुकर है। आज मैं प्यास के पकोड़े बनाने जारें जी क कि स्प्रींग अलेजन है ना इसके पकोड़े बनाने जारें। त्री बंचली मैं इस कुद्धों के कट करके दिखाऊंगी मैं देखिए मैं एक कप से भरके एक कफुल ले ली मैं बेसन उसमें यह इतना अधरक लेसें तरहें हाफ टी स्पून जीरा हाफ टी स्पून थनिया हाफ टी स्पून कि वन टी स्पून मिर्ची है फल्दी को टटी स्पून है नमक एक टी स्पून से थोड़ा कम है नमक पानी दाल के भीगा देंगे देखिए थोड़ी थोड़ी प्यास के परतीस में दाल के मिक्स कर दे जाएंगे इंगे मिक्स कर देंगे अब इस तरह से कर लें आपड़ाइ में आई गरम करते हैं अपर आपको कैसा दालना है बताती अच्छे से निक्स कर लेना है पहले प्यास की पत्ती में बेशन नममक में चल दिया दरक लेसां सब एक जन हो जाना जाना है यह हो गए बासे कड़ाई प्यरम करके तिल यह फ्राइ कर देना है बताती है आपको देखिए अब मैं इसको थोड़ा थोड़ा बैटरी दालते जाओंगे फ्राइ करके दिखाते जाओंगे देखिए ज्यादा बड़ा नियुक्त तोड़ा तोड़ा और यह पर टेस्टी बन करना है बेशन के साथ खोलना फिगा ना करने की चंड़े दो कुछ भी नहीं जब कड़ इस्टेट बना सकते हैं और पेस्टी भी रहते बच्चे उंको खिलाना चाहिए हटियां गटोते अपने प्यास की पद्विशिया ट्राइ कीजिए आप लोग दिखाते में आपको द जल्दी फ्राइए हो जाए और यह साधा टाइम ने लेकर चलिए अब निकाले जाए है देखिए चाट मसाला दाल रहे हुए मैं हमें चाट मसाला है देखिए कैसे दिख रहे हैं फिर आप लोग ट्राइ कीजिए बताए कमेंट्स दालिए लाइक शेर सब्स्राइब कीजि शुक्रिया अलाफिए